हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों आज की वीडियो में आप देखने वाले हैं Delhi district court से रिलेटेड जो धांधली की जांच डीडीसी ने शुरू की है, उससे रिलेटेड बहुत बड़ी खबर मैं आपके लिए लेकर आया हूं। क्या डीडीसी में आपकी धांधली चली हुई है? Delhi district court का जो पेपर चल रहा है आपका, क्या उसमें धांधली चली हुई है? किस किस रीजन में धांधली चली है? कौन कौन बच्चे जो है इसमें फंसे हैं? किस तरह से उन्होंने नकल की है? आज की बड़ी खबर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। डीडीसी में जो आपका नकल चल रही है, धांधली चल रही है, उसको लेकर डीडीसी ने क्या कार्रवाई शुरू की है, पूरे प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाने वाला हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से एग्जाम फॉर you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहां पर जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, आपका जो पेपर था Delhi district court group C का, वो था अट्ठाईस फरवरी में, उसके बाद था आपका सात मार्च को। लेकिन अट्ठाईस फरवरी के बाद आपका सात मार्च को पेपर नहीं कराया गया, क्योंकि जो पेपर था लीक हो चुके थे, धांधली चली हुई थी अट्ठाईस फरवरी। उसके बाद जो बच्चे पकड़े गए, इसलिए आपका सात मार्च का पेपर नहीं कराया गया है। अब आपका पेपर हुआ है एक अगस्त में और आठ अगस्त में। तो पूरी खबर मैं आपको बता देता हूं। दिल्ली कोर्ट ग्रुप सी परीक्षा में नकल के मामले में राजकुमार को जेल भेजा गया। पूरी खबर जान लेते हैं। अमर उजाला में खबर छपी थी। काकडोग मुर्गी फॉर्म में दिल्ली अदालत में ग्रुप सी की परीक्षा में नकल करवाने के बाद जो मामले गिरफ्तार आरोप किया गया है, जो गिरफ्तार किया गया आरोपी वो राजकुमार है, जिसे तीन दिन के लिए रिमांड पर लिया गया है। वीरवार को जिंद अदालत में पेश किया जाएगा, जहां उसे जेल में भेजा जाएगा। और कुछ ये भी पता चल रहा है कि एच ए यू में स्थायी क्लर्क है। आरोपी पद पहले भी हरियाणा समेत दिल्ली व पंजाब में कई परीक्षाएं दे चुका था। ग्राम सचिव परीक्षा में नकल का मामला, आरोप चार दिन से रिमांड पर। यानी खबर आ रही है Delhi district court का जो आपका पेपर चल रहा है उसमें धांधली के काफी आ रहे हैं सवाल। सभी के मन में सवाल थे क्या धांधली तो नहीं चली हुई, इसीलिए आपका सात मार्च का जो है पेपर नहीं कराया गया था। पूरी खबर जान लेते हैं। मोबाइल व ग्यारह ब्लूटूथ डिवाइस के बारे में आरोपी राजकुमार ने बताया है कि ये मोबाइल व डिवाइस आरोप अशोक ने ही उपलब्ध करवाए थे। आरोपी राजकुमार एच ए यू में करीब डेढ़ वर्ष से स्थायी clerk, S T F C में मुख्य सरगना अशोक की तलाश है। अशोक की भी तलाश की जा रही है, लेकिन जो आरोपी है राजकुमार जो मौके पर फंस गया था उसको गिरफ्तार कर लिया है। S T F incharge inspector Pawan Singh Kumar ने बताया है कि आरोपी की निशानदेही के बाद हरियाणा में पंजाब में कई स्थानों पर दबिश दी गई है, लेकिन अन्य आरोपी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई। राजकुमार ने दिशा निर्देश के बाद दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने वाले कई के पुलिस रिमांड पर लिया है। यानी ये जो था किसी और की जगह परीक्षा देता था, जैसे मेरा पेपर है मेरी जगह ही बैठ जाता था, ब्लूटूथ डिवाइस लेकर मोबाइल लेकर ये पेपर करता था।
आरोपी धर्मेंद्र ने ग्राम सचिव पद की परीक्षा में नकल के लिए सोनीपत के जाफराबाद निवासी रविंद्र को इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस व उत्तर कुंजी ली थी। मामले में आरोपी रविंद्र को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुके हैं। आरोपी ने पूछताछ जारी है। तो आरोपी से अभी भी पूछताछ जारी है। मामले में अर्बन स्टैंड थाना प्रभारी इंस्पेक्टर वीरेंद्र सिंह का कहना है कि आरोपी के कब्जे से वॉकी टॉकी व मोबाइल बरामद किए गए हैं। यानी पूरी धांधली इसमें चली हुई थी। ग्रुप सी का आपका जो डीडीसी का पेपर था उसमें कई जो है हिरासत में लिए गए हैं। अट्ठाईस फरवरी के बाद आपका सात मार्च का पेपर इसीलिए नहीं कराया गया क्योंकि इसके पीछे धांधली के आरोप थे और डीडीसी ने कार्रवाई जो की थी उसमें धांधली के आरोप आए, कुछ उसमें गिरफ्तार किए गए हैं। राजकुमार जैसे और पता नहीं कितने हैं, उनकी भी तलाश जारी है। तो दोस्तों, युवक व ब्लूटूथ के माध्यम से परीक्षा में प्रश्न हल करवाने के आरोप में उन्हें निशाने पर है। यानी ब्लूटूथ के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से वॉकी टॉकी इस तरह से सेट कर रखे थे जिससे वे परीक्षा में उत्तर दे रहे थे, यानी अपना प्रश्न पत्र सोल्व कर रहे थे। तो डीडीसी में धांधली के आरोप आए हैं। ये खबर आपकी बहुत बड़ी आई थी, मैंने इस वीडियो में आपको बताया क्या आपकी धांधली चली हुई है। डीडीसी का जो पेपर था उसमें धांधली चली हुई थी। डीडीसी ने अब जांच करने के आदेश दे दिए हैं और कुछ इसमें जो है सरगना फंसे हैं। तो ये खबर थी आपकी, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ थी डीडीसी से रिलेटेड, मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें एग्जाम फॉर you channel को, बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।